नमस्कार साथियों, CBVikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। यूपी iTi एडमिशन के लिए दोस्तों जो डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो डॉक्यूमेंट मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पे जो डॉक्यूमेंट आपका दिया गया है इसमें कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो इसमें नहीं बताया गया है। जब आप कॉलेज में एडमिशन कराने जाएंगे तो आपको वापस कर दिया जाएगा, इसीलिए पहले पूरा डॉक्यूमेंट आप बनवा लीजिए, इसके बाद जाइए। आपका अभी टाइम है तीन अगस्त तक जो है एडमिशन करा सकते हैं, तो सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। आज की डेट में जो है मेरे पास एक स्टूडेंट ने मैसेज किया था कि जो है सर मेरे जो कॉलेज में, मतलब उनके कॉलेज में जहाँ पर उनका नाम आया है उनके कॉलेज में एक लिस्ट जो है चस्पा हुआ था दीवार पे। उन्होंने मैसेज किया मेरे पास, व्हाट्सएप किया है कि सर मेरे कॉलेज में ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं, ये कहाँ बनेंगे। तो दोस्तों मैं आज के वही आपको प्रारूप दिखाने वाला हूँ। क्या आपके कॉलेज में भी ऐसा डॉक्यूमेंट डिमांड हो रहा है? जो आप एडमिशन कराने जाएंगे तो दीवार पर चस्पा रहेगा, वहाँ पर वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। पहले मैं आपको ये प्रारूप दिखा दूँ जिस पे आपका जो लेटर आया है, जो आपका मेरिट लिस्ट नाम आया है, उसमें आप नीचे आएंगे तो दिखाई देगा आपको कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, लेकिन कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे नहीं है। सबसे पहले जो यहाँ पे दिए गए मैं आपको बता दूं, फिर जो नहीं है वो बताऊंगा, फिर जो नोटिस जारी मतलब आया था मेरे पास, जो मैसेज आया था वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। इसके बाद दोस्तों आपको अच्छे से पता चल जाएगी कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा है समस्त अभिलेखों के मूल प्रति और प्रमाणित छाया प्रति। मतलब यह है कि आपको ओरिजिनल भी लेकर जाना है और इसकी फोटोकॉपी भी लेकर जानी है। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है मूल प्रति और प्रमाणित जो है उसका छाया प्रति, आपको जो उसकी फ़ोटोकॉपी कराएंगे तो आपको प्रमाणित करना होगा अपने आप से, ठीक है, खुद से आपको जो है प्रमाणित कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ अटेस्ट कर, कर सकते हैं आप। इसके बाद देखिए यहाँ पे अंक पत्र हो जाएगा, सनद हो जाएगा, जाति प्रमाण पत्र हो जाएगा, निवास प्रमाण पत्र, टीसी और आधार कार्ड। बहुत लोगों के मन में डाउट है कि सनद क्या होता है। आपको बता दें सनद का मतलब होता है सर्टिफिकेट, ठीक है। जैसे मान लीजिए बहुत लोगों का जो मार्कशीट है वो अलग है और जो सर्टिफिकेट है वो अलग आता है, ठीक है। लेकिन अब जो है मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों एक ही में आता है, तो आप घबराएंगे नहीं। सनद में क्या होता है, सनद मतलब कि यानी सर्टिफिकेट। सर्टिफिकेट में क्या होता है, नाम होता है उसमें आपका और जो है स्कूल का नाम होता है, कौन सा परसेंट में आप पास हुए हैं, फर्स्ट सेकेंड ईयर नाम रहता है। लेकिन जो अंकपत्र रहता है उसमें आपका सब्जेक्ट में कितने नंबर पाए हैं वो सब दिया रहता है। तो ये दोनों जो है अलग अलग किसी के हैं, किसी के अलग अलग नहीं हैं। तो जिनका एक ही में है वो एक ही लेकर जाएंगे, जिनका अलग अलग है वो अलग अलग लेकर जाएंगे। जो आपके पास अलग अलग होगा उसमें एक पे लिखा होगा मार्कशीट अंक पत्र, एक पे लिखा होगा प्रमाण पत्र, ठीक है, दोनों लेकर जाना, वही उस सनद होता है। तो ये दोनों हो गया। इसके बाद जाति प्रमाण पत्र हो गया, ठीक है, निवास हो गया और टीसी और आधार कार्ड हो गया। टीसी में बहुत लोग कन्फ्यूजन ये है टीसी किसका लेकर जाए, तो टीसी जो आपकी लास्ट पढ़ाई है उसको लेकर जाना है, ठीक है, टीसी हो गया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे समस्त जूनियर हाई स्कूल कक्षा आठ के अभ्यर्थी अपना अंक पत्र टीसी को जो है अपने जिला विद्यालय निरीक्षक से जिला बेसिक अधिकारी से जो है सत्यापित जरूर करा ले। जो आठवीं पास आवेदन किए, सबके लिए नहीं है, जो आठवीं पास आवेदन किए हैं वो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी से सत्यापित जरूर करा लेंगे, तभी जो है मान्य होगा, नहीं तो मान्य नहीं होगा। ये आप अपने स्कूल में जाएंगे तो आपको पता चलेगा, जहाँ पे आपने आठवीं पास किया है वहाँ पे जाएंगे तो आपको बता देंगे कि जो आपका बीएसए जो है ऑफिस कहाँ पे है, जहाँ बेसिक शिक्षा अधिकारी बैठते हैं वहाँ पे जाके आपको सत्यापित कराना होता है। अब दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पे देखिए तीसरा पॉइंट, वरीयता कोटा। ये जो वरीयता कोटा होता है ये भी सबके लिए नहीं होता है। इसमें जैसे कि आ, कुछ लोग होते हैं जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी से आ, होते हैं, या फिर कुछ खिलाड़ी होते हैं, दिव्यांग होते हैं, ठीक है, सैनिक आश्रित होते हैं, तो इनको जो है अलग से अपना स्पेशल कोटा देना, मतलब स्पेशल सर्टिफिकेट देना होता है, इनको लाभ मिलता है। देखिए लिखा है लाभ लेने वाले अभ्यर्थी को वरीयता कोटे का मूल प्रमाण पत्र जो है इनको देना होता है। जब ये मूल प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र देंगे तभी जो है इनका जो है छूट मिलेगा, इनको वरीयता मिलेगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है कौशन मनी तीन सौ रुपये, प्रशिक्षण शुल्क चार चालीस रुपये प्रति माह, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को छोड़कर। इन्हें जो चालीस रुपये प्रति माह लगता है ये एस सी एस टी का नहीं लगता है, बिल्कुल सिर्फ जो है तीन सौ रुपये कौशन मनी लगता है, बाकी जो है एस सी एस टी का फ्री होता है, नहीं लगता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे छः महीने का अर्थात दो सौ चालीस रुपये ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए छः गुणे चालीस तो छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस रुपये ये प्लस जो है तीन सौ रुपये कौशन मनी, ठीक है। तो तीन सौ रुपये कौशन मनी आपको हो जाएगा कितना, पाँच सौ चालीस रुपये। तो पाँच सौ चालीस रुपये जो है आपको यहाँ पे कॉलेज में देना होगा, ठीक है, ये तो फीस होगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे घोषणा पत्र निर्धारित प्रारूप, ये भी लोग को मन में डाउट है, तो ये क्या है, देखिए ये हो सकता है कि जो है आपको कॉलेज से मिले, ठीक है, घोषणा पत्र जो है कॉलेज से मिलता है या फिर कॉलेज के आसपास जो दुकानें होती हैं वहाँ भी आ, मिल जाता है। अगर नहीं है तो आप वहाँ स्कूल में जो आपको मिल जाएगा, कॉलेज में ही मिल जाता है, घोषणा पत्र वहीं पे देते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे चयनित पत्र प्रवेश हेतु ऑनलाइन फॉर्म, जो आपने ऑनलाइन फॉर्म भरा था उस ऑनलाइन फॉर्म को आपको प्रिंट आउट कर लेना है। वेबसाइट पे जब जाएंगे, वेबसाइट पे जो है आपको वहाँ पे राजकीय iTi और जो है प्राइवेट iTi का दिया, उसके नीचे यहाँ पे दिया आवेदन पत्र डाउनलोड करें, तो वहाँ से भी आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं, अभी भी डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल नंबर डालेंगे और उसके बाद जो है आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो आप जो ऑनलाइन फॉर्म उसको डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद जो है तीन फोटो जो है आपको ले लेना है, तीन फोटो आपके पास जो है वही फोटो लेना है जो आपके पास जो है अपने फॉर्म में लगाया था, तो तीन फोटो आपका, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो अब मैं प्रारूप दिखाने वाला हूँ, जो मेरे पास नोटिस आया था, मतलब जो मैसेज आया था उसको मैं दिखा दूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट उसमें लगाना दिया गया है। दोस्तों यही देखिए मैसेज आया था, दीवार पे चस्पा था, उन्होंने फोटो खींच के मेरे पास जो है मैसेज किया था। यहाँ पे लिखा है हाई स्कूल अंक पत्र प्रमाण पत्र, वही सनद जो बात है वही मैंने कहा था, वही यह प्रमाण पत्र लिखा है। मूल्यम स्वप्रमाणित छात्र प्रति, मतलब कि जो आपका फोटो कॉपी है उस पर आपको जो है अपना साइन कर देना है, ठीक है, साइन कर देना है। लिखा है स्वप्रमाणित मतलब अपने आप से साइन कर देनी है, और उसकी ओरिजिनल भी आपको लेकर जाना है। ओरिजिनल जो है एक महीने के लिए जमा हो जाता है, ध्यान रखेंगे सभी लोग।
इसके बाद दोस्तों पासपोर्ट फाइव फोटो यहाँ पे पाँच लिखा है, तो देखिए कहीं पाँच मांगते हैं, कहीं तीन मांगते हैं, लेकिन गवर्नमेंट में जो है तीन ही दिया है, तो भैया पाँच लेकर जाइए, नहीं तो फिर गवर्नमेंट में दिक्कत हो जाती है, सुनते नहीं जल्दी। ठीक है, इसके बाद तो यहाँ पे स्वास्थ्य फिटनेस प्रमाण पत्र, आप जैसे मेडिकल सर्टिफिकेट, ठीक है, आप प्राथमिक या फिर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से जो है आप यहाँ पे लिखा निर्गत हो वहाँ से बनवा सकते हैं। इसके बाद दस रुपये का स्टाम्प पर शपथ पत्र नोटरी हुआ। यहाँ पे दोस्तों बात कही ये भी देखिए अलग है, ठीक है, यही मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि क्या क्या अलग लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए ये जो है दस रुपये का स्टाम्प पेपर पे आपको है शपथ पर नोटरी पे लिखवाना है। ये आपको तहसील में जो है जाना होगा, तहसील में आपको बता देंगे, दस रुपये के स्टाम्प पेपर लेंगे, उस पर जो है आप वहाँ पे तहसील में बहुत सारे लोग बैठे होते हैं, उनसे बता देंगे तो जो है कि मेरा iTi में एडमिशन हुआ है या ऐसे ऐसे जो है शपथ पत्र मांगे हैं, तो अब वो लिख देंगे, ठीक है, उसमें बड़ी बात नहीं है, दस रुपये का स्टाम्प पेपर आप लिखवा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आवंटित व्यवसाय के सापेक्ष आवश्यकता अनुसार कक्षा आठ के मूल जो आठवीं आवेदन किए हैं उनके लिए जो है आपका मूल सर्टिफिकेट लेकर जाना है, जो पिछले में मैंने बता दिया। इसके बाद तो सामान्य वर्ग के ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो सामान्य वर्ग में है, जो ई डब्ल्यू एस से भरे हैं उनको थोड़ा बेनिफिट मिलता है, छूट मिलता है, तो अपना सर्टिफिकेट देंगे तो उनको बेनिफिट मिल जाएगा। इसके बाद तो यहाँ पे बुलावा पत्र और पंजीकृत डाक टिकट, देखिए डाक टिकट जो है आपको लेना है पोस्ट ऑफिस से, ठीक है, डाक टिकट ले लेना है, दस बीस रुपए का ले लेना है। और इसके बाद बुलावा पत्र, बुलावा पत्र वही है जो अभी मैंने आपको दिखाया था, जिस पे आपका मेरिट लिस्ट जारी हुआ है, कौन सा ट्रेड कौन सा कॉलेज मिला हुआ है, वही बुलावा पत्र है, ठीक है, उसी को बुलावा पत्र कहते हैं। इसके बाद तो यह है अंतिम शिक्षण संस्थान से प्राप्त प्रथम टीसी दिया गया है। जो टीसी है वो आपका प्रथम होना चाहिए, प्रथम मतलब कि बहुत सारे स्कूल होते हैं जो सेकंड लगाते हैं, हालांकि अगर आप किसी केस में जो है नहीं आपके पास तो सेकंड भी लगा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, आपको थोड़ा सा वहाँ पे जाके बात करना पड़ेगा कि सेकंड मेरे पास है, फर्स्ट नहीं है। लेकिन वैसे जो है आप पहली टीसी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपके पास है तो पहले टीसी लगा सकते हैं, नहीं तो दूसरी टीसी भी लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार कार्ड जो है स्वप्रमाणित होना चाहिए, आधार कार्ड की फोटो कॉपी। इसके बाद जो है यहाँ पे नीचे आएंगे तो अभी देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, मैं पूरा डिटेल में बता दूं आपको। यहाँ पे देखिए आधार कार्ड हो गया, इसके बाद यहाँ पे दिया गया वरीयता संबंधी प्रमाण पत्र। अभी जो मैंने आपको बताया था कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी से या फिर जो है कोई iTi कर्मचारी है तो उन पर जो है वो भी लगा सकते हैं, जिससे बेनिफिट मिलेगा। मूल और स्वप्रमाणित छायाप्रति भी लेकर जाना है इसका, ठीक है। इसके बाद तो निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, मूल और स्वप्रमाणित दोनों होना चाहिए, मतलब कि इसका फोटो कॉपी होना चाहिए, फोटो कॉपी भी आपका साइन भी होना चाहिए। इसके बाद जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, जनरल का जाति प्रमाण पत्र नहीं लगता है, इसलिए यहाँ पे यदि लागू हो तो जैसे कि एससी का फिर एसटी का फिर और जो है ओबीसी का, इन सब का जाति प्रमाण पत्र लगता है तो आपको लेकर जाना है। देखिए मूल भी लेकर जाना है, स्वप्रमाणित भी लेकर जाना है, ठीक है। इसके बाद कौशल मैंने यहाँ तीन सौ रुपये जो फीस हो उसे मैंने बता दिया है। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन प्रिंट आउट निकाल लेना है। ये सब चौदह डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, दो डॉक्यूमेंट यहाँ पे ऐड किया गया है, बारह डॉक्यूमेंट ही लगते थे। यहाँ पे देखिए जो दो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पे है कि दस रुपये का स्टाम्प पेपर है नोटरी वाला ये लगाना है, और एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे जो है आपका जो है यहाँ पे वरीयता क्रम वाला ये सब यहाँ पे लगा दिया गया है। तो दोस्तों इस तरह से जो है ये पूरा डॉक्यूमेंट तैयार कर लीजिए। आप अगर डॉक्यूमेंट साथ जाएंगे तो आपका जो पक्का है एडमिशन हो जाएगा, आप वापस लौट कर नहीं आएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.